Hello everyone, welcome back to our YouTube channel. आज की वीडियो में हम लोग एक बिल्कुल simplest strategy, intraday strategy stocks के ऊपर, इंडियन स्टॉक मार्केट में स्टॉक्स के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे, कैसे स्टॉक सिलेक्शन करें, कैसे रिस्क मैनेजमेंट रखें, क्या कैपिटल मैनेजमेंट होनी चाहिए एंड एवरीथिंग। सो, अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं, I would request, इससे पहले इंट्राडे के ऊपर हमने एक डिटेल वीडियो बनाई है, क्या क्या हमारा रिस्क मैनेजमेंट होना चाहिए, क्या क्या चीज़ें हम लोगों को खास ध्यान रखनी है, कौन सी एसेट क्लास में ट्रेड करें, क्या रूल्स हैं, क्या रिस्क मैनेजमेंट है, कैपिटल मैनेजमेंट है, कितना हम लोग मैक्सिमम रिस्क ले सकते हैं, maximum profit, everything we have discussed in detail. So I request you guys कि आप लोग उसको एक बार ज़रूर देखें before watching this video. And अगर आप लोग इंटरमीडिएट लेवल हैं, थोड़े एडवांस लेवल हैं, तो इंट्राडे स्ट्रैटेजी काफ़ी आप लोगों ने यूज़ कर दी है, लेकिन वो कुछ काम नहीं आ रहा, then you are on the right video. इसमें मैं आपको बिल्कुल सिंपली स्ट्रैटेजी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। इसमें आप रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो अच्छा रखिए एंड इसकी प्रोबेबिलिटी अप्रॉक्स 60 टू 70% है, आप डेफिनेटली इसको ट्रेड कर सकते हैं। इनिशियली आप पेपर ट्रेडिंग करिए एंड इवेंचुअली जब आप अच्छे हो जाएंगे then full confidence के साथ, रियल मनी के साथ आप इसको ट्रेड कर सकते हैं। सो, चलिए let's dive into this thing and हम लोग जानते हैं आज की हमारी strategy. So before moving further, strategy के कुछ रूल्स हैं, कैसे स्टॉक सिलेक्शन करना है, कैसे एसेट क्लास चूज करनी है, हम लोग उसको जान लेते हैं। सो intraday trading strategy सबसे पहले, अब आप लोग पूछेंगे सर हम लोग स्टॉक्स कौन से सेलेक्ट करें, कैसे स्टॉक्स सेलेक्ट करें एंड एवरीथिंग। सो सबसे पहले आप लोगों को जो स्टॉक सेलेक्ट करने हैं, that stocks should be large cap, right. Large cap, what do I mean by large cap? Large cap companies जिनकी वैल्यूएशन 1 लाख करोड़ से ऊपर है, मार्केट कैप की मैं बात कर रहा हूँ, 1 लाख करोड़ से ऊपर है और वो अच्छे डिमांड सप्लाई जोन, अच्छे प्राइस एक्शन, अच्छी लिक्विडिटी के साथ मार्केट में ट्रेड कर रही है, उनको हम कैटेगराइज करते हैं large cap. Large cap, mid cap, small cap. So आप बिगिनर हैं, इस स्ट्रैटेजी में हम लोग जो हमारे लार्ज कैप है हम उन्हीं को ही ट्रेड करेंगे, मिड कैप और स्मॉल कैप को हम लोग ट्रेड नहीं करेंगे, क्योंकि उसमें हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया कि उनमें इतनी लिक्विडिटी नहीं रहती एंड वो इतने वॉलेटाइल भी नहीं है और उनके अंदर बायर सेलर्स की भी काफ़ी कमी है। सो उनमें daily upper circuit lower circuit रखता है, सो हम लोग उसको ट्रैक नहीं कर पाएंगे, हम उनके अंदर ट्रेड कर ही नहीं पाएंगे जब तक सर्किट नहीं खुलेगा। सो लार्ज कैप को and mainly mainly blue chip companies. What do I mean by blue chip companies? So blue chip companies जो मार्केट की लीडर्स हैं, अपने सेक्टर्स की जो लीडर्स हैं, एक particular like we have 8 to 10 sectors including FMCG, right, bank, फाइनेंशियल, फाइनेंशियल्स हैं, राइट, मेटल है, ओके, मेटल है, then we have PSU sector we have, okay, IT sector we have, right, there are XYZ sectors. आप इन सेक्टर्स की जो टॉप कंपनीज 2 और 3 कंपनीज आप उन लोगों को सेलेक्ट कर सकते हैं एंड उनके ऊपर ही हम लोग पूरी स्ट्रैटेजी हमारी बेस्ड है, राइट। 2 और 3 करते हैं, अगर मैक्स हमारे पास 10 सेक्टर्स हैं then we have 30 companies to trade, right. और ये होमवर्क आप लोगों को पहले से करके रखना है, बिल्कुल पहले से करके रखना है। एंड इस स्ट्रैटेजी में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि स्टॉक्स आपको कलेक्ट कैसे सेलेक्ट करने हैं एंड स्टॉक्स भी आप लोगों को इस वाली स्ट्रैटेजी में पहले से सेलेक्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम और फर्दर हमारे पास स्ट्रैटेजी है जिनके अंदर हम लोग पहले से सेलेक्ट करते हैं, लेकिन इस वाली स्ट्रैटेजी में जैसे as it name suggest simplest, so इसके आप लोगों को जैसे ही मार्केट खुलेगी with in 5 to 10 minutes आप लोगों को स्टॉक सिलेक्शन करना है। एंड वो स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है, everything we will discuss in detail. Okay, so top companies, blue chips, large cap, criteria match, volatile होंगे, लिक्विडिटी अच्छी होगी, सारी चीज़ें परफेक्ट होंगी। अब हम लोग इसके अंदर चलते हैं कि स्टॉक सिलेक्शन कैसे करना है एंड स्ट्रैटेजी कैसे करनी है, उसका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो क्या रखना है, capital management and everything. So let's dive into that thing. So आप लोगों को गूगल क्रोम का हमारा ब्राउजर खोलना है एंड यहाँ पे आप लोगों को सर्च करना है। सबसे पहले हम लोग शॉर्ट सेलिंग, किसी स्टॉक के अंदर अगर हम लोगों को शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन बनानी है तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं। सो, सबसे पहले आप लोगों को यहाँ सर्च करना है, सिंपल सा स्क्रीनर है हमारा ओपन हाई सेम चार्टिंग, ये आप लोगों को सर्च करना है। इतनी लाइन आप लोगों को सर्च करनी है एंड हम लोग यहाँ पे सर्च कर देंगे। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे open high same charting technical analysis, इस पे आप लोगों को क्लिक कर देना है एंड इसके नीचे आप लोगों को यहाँ पे स्टॉक्स दिख जाएंगे, राइट। सो आप लोगों को स्टॉक्स दिख जाएंगे कि कौन-कौन से ऐसे स्टॉक्स हैं जिनके ऊपर ओपन और हाई बना था। ओपन हाई मतलब जितने पे स्टॉक ओपन हुआ वही उसका हाई था, उसके ऊपर वो गया ही नहीं, उससे नीचे ही उसने ट्रेड किया। हम जैसे हमारे निफ्टी 50 में हमारा नेस्ले इंडिया भी है and L N T, L T I Mindtree भी है। सो एल टी आई माइंडट्री को हम लोग एक बार ट्रैक कर लेते हैं। सो एल टी आई माइंडट्री हम लोग यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हमारा ट्रेडिंग व्यू है, ट्रेडिंग व्यू पे हम लोग इसको 5 मिनट्स सेलेक्ट कर लेते हैं। ओके, सो यहाँ पे 5 मिनट्स चार्ट ओपन करना है। ये आप लोगों को कब करना है, 9:15 से 9:20 के बीच में आप लोगों को 9:20 पे आप लोगों को देखना है फर्स्ट 5 मिनट्स कैंडल जो ओपन इक्वल्स टू हाई बन रही है। अब ओपन इक्वल्स टू हाई बन रही है या नहीं बन रही, हम एक बार इसका क्राइटेरिया देख लेते हैं।
in our L T I Mindtree, right. So यहाँ पे आप लोगों को L T I Mindtree search करना है। ये हमने सर्च कर लिया, यहाँ पे एल टी आई माइंडट्री हो गया। नाउ वी हैव इसका चार्ट, राइट। सो इसकी जब हम लोग ये वीडियो शूट कर रहे हैं, आज की डेट है 5 फेब, तो 5 फेब को इसने एक तगड़ी बेरिश मोरोबुजू कैंडल बनाई, राइट। जैसे आज के टाइम पे मार्केट हमारी साइडवेज थी, थोड़ा बेरिश टू साइडवेज थी। सो हम लोग शॉर्ट सेलिंग के स्टॉक्स देखेंगे। स्टॉक सेलिंग के स्टॉक्स, जैसे मैंने आप लोगों को बोला, ट्रेंड के साथ रहना है, ग्लोबल सेंटीमेंट के साथ हम लोगों को रहना है। सो यहाँ पे कैंडल फर्स्ट 5 मिनट की कैंडल हमारी थी ओपन इक्वल्स टू हाई, ठीक है। मैं आपको इसको सेलेक्ट भी करके दिखाऊं। सो यहाँ पे देखिए ओपन जितना था उतना ही इसका हाई था। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं 5524.50 इसका ओपन था एंड जो इसका हाई था 5524.50 ही था। सो ये हमारा स्टॉक क्राइटेरिया में मैच हो गया। शॉर्ट सेलिंग की हम लोग पोजीशन आज में देखेंगे क्योंकि हमारी मार्केट साइडवेज थी, थोड़ा बियरिश सेंटीमेंट था, तो हमने स्टॉक सेलेक्ट कर लिया। अब आप लोग पूछेंगे सर हम लोगों को ट्रेड कहाँ लेनी है एंड हम लोगों को स्टॉप लॉस कहाँ रखना है। सो, हमारा जो ट्रेड होगा, ट्रेड का सेटअप मैं यहाँ पे आप लोगों को शॉर्ट, ये हमारा ट्रेड का सेटअप फर्स्ट 5 मिनट्स आप लोगों के दिखे हैं, ओपन इक्वल्स टू हाई बन गया, ओके बन गया। अब जो इसकी नेक्स्ट जो कैंडल होगी उसकी ओपनिंग पे आप लोगों को इस पर्टिकुलर stock को शॉर्ट कर देना है, पर्टिकुलर एसेट क्लास को, ठीक है। सो इसको हम लोगों को शॉर्ट कर देना है एंड हम लोगों को स्टॉप लॉस इसका इस कैंडल के अबव हम लोगों को स्टॉप लॉस रखना है। सो, अब हमारा स्टॉप लॉस आप लोग देख सकते हैं 34.95 रुपीस का हो चुका है, 0.64% इसका एसएल है। अब हम लोगों को टारगेट कितना रखना है, so now comes our risk to reward ratio. इतनी बात समझ आ गई। कैंडल बनी, बेरिश कैंडल बनी, okay, open high criteria match हो गया। नेक्स्ट कैंडल की ओपनिंग पे हम लोग शॉर्ट कर देंगे, ओपन हाई बनाए तो हम लोग शॉर्ट कर देंगे। 5 मिनट्स कैंडल पे हम लोग इसको देखेंगे, 5 मिनट्स चार्ट पे देखेंगे। यहाँ पे शॉर्ट कर दिया। अब हम लोगों को देखना है हमारा रिस्क कितना बन रहा है। सो रिस्क हमारा कितना बन रहा है यहाँ पे 34.95 रुपीज, 0.64% का हमारा रिस्क बन रहा है। अब हम लोग इसका जो हमारा टारगेट होगा, टारगेट इधर हम लोग इतना ही रखेंगे या हम लोग इसको बढ़ा भी देंगे। ओके, सो हम लोग इसका टारगेट 1.2 के आसपास रखते हैं। ओके, सो 1.2 के आसपास हमने इसका टारगेट रखा जो था वन इज टू टू का risk reward ratio. So stock ने पूरे दिन में हमें ये दिया, हाँ जी बिल्कुल दिया, थोड़ा सा माइन्यूट सा थोड़ा सा डिफरेंस 1.15 पे stock पूरे दिन डाउन ट्रेंड में था, 1.15 हमें दिया, मार्केट ही क्लोज हो गई। तो मार्केट क्लोज हो गई तो जितना हमारे पास प्रॉफिट आ रहा है हम लोग उस चीज़ से एग्जिट कर जाएंगे। नाउ हमारा एसएल इतना था 0.64% का, राइट। और इसका डबल हमारा टारगेट था, थर्टी फाइव रुपीज़ का अप्रॉक्स हमारा एसएल था, तो सेवेंटी रुपीज़ हमारा टारगेट होना चाहिए। सो सिक्सटी थ्री था, मार्केट बंद हो गई। मार्केट बंद होते ही हम लोगों को एग्जिट कर जाना है since it is a intraday. So ये क्राइटेरिया मैच और हमारी stock सारी चीज़ें मैच हो गई, हमने पोजीशन क्रिएट कर ली and here is our target. Okay, so ये था सेलिंग का सिनेरियो। अब मैं आप लोगों को दिखाऊं कि हम लोग बाइंग क्या करेंगे। सो बाइंग कैसे करेंगे, बाइंग के लिए आप लोगों को क्या करना है, सेम इसी पे आप लोगों को ओपन हाई, ओपन हाई था हमारा पहला, अब हम लोग ओपन लो सेलेक्ट कर लेंगे, ओपन लो सेम चार्ट है। सो इस वाले टेक्निकल एनालिसिस इंडिकेटर अब हमारे पास आ गया। सबसे टॉप पे क्या है, SAIL, steel authority of India, five Feb की मैं बात कर रहा हूँ। आप लोग यहाँ पे जाएंगे हमारे ट्रेडिंग व्यू के पे एंड यहाँ पे हम लोग स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया इसको देख लेते हैं। Now we have steel authority of India. अब पहला criteria open equals to low होना चाहिए। सो, ये फाइव मिनट्स कैंडल आप लोग देख पा रहे हैं, ओपन इक्वल्स टू लो था, open one thirty point three zero and low was one thirty point three zero. अब फर्स्ट क्राइटेरिया मैच, राइट। अब हम लोग यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट करेंगे। सो ट्रेड हम यहाँ पे क्या करेंगे, ओपन लो है तो हम लोग बाइंग की ट्रेड करेंगे, लॉन्ग करेंगे पोजीशन। अगली कैंडल की जैसी ही ओपनिंग होगी फाइव मिनट्स की, फाइव मिनट्स की कैंडल शुरू वाली हमने देख ली, ओपन इक्वल्स टू लो थी, उससे अगली कैंडल पे हम लोग एंट्री कर जाएंगे एंड स्टॉप लॉस हमारा होगा इस कैंडल के नीचे, जो कि इसमें है one point five rupees, one point one four percent ये है। अब हमारा टारगेट कितना होगा, हम लोगों ने एज वी डिस्कस टारगेट हमारा एटलीस्ट वन इज टू टू होगा। वन पॉइंट फाइव जीरो हमारा एस एल था तो हमारा टारगेट हुआ थ्री। सो टारगेट हमारा इसने within like hardly forty to forty five minutes के अंदर इसने हमारा टारगेट दे दिया। नाउ टारगेट अचीव्ड, हम यहाँ से वन इज टू टू में निकल जाएंगे। या अगर आप लोग ट्रेलिंग स्टॉप लॉस करना चाहते हैं तो आप लोग ये जो हमारा इनिशियल स्टॉप लॉस था इसको आप बढ़ा के हमारे बाइंग पोजीशन पे भी रख सकते हैं एंड stock को और राइड कर सकते हैं, क्योंकि उस दिन उसने काफ़ी अच्छा रैली दी थी सेल ने, सेल अप्रॉक्स फाइव परसेंट भागा था। सो, इसको आप लोग ट्रेल भी कर सकते हैं, हमारे आरएसआई के साथ भी ट्रेल कर सकते हैं, या और डिफरेंट इंडिकेटर्स हैं, बॉलिंजर बैंड है, एमएसीडी है, आप उसके साथ भी इसको ट्रेल कर सकते हैं। सो आई होप गाइज आप लोगों को समझ आ गया होगा। This is the most simplest strategy. आप लोगों को बस करना क्या है, इसको 9:15 टू 9:20 के बीच में देखना है। 9:20 तक आप लोगों को सारा डेटा अपलोड हो जाएगा कि कौन किस stock ने ओपन हाई ओपन लो यहाँ पे लगाया है एंड आप लोग इसको देख सकते हैं, राइट। जैसे यहाँ क्राइटेरिया हमारे सिर्फ ओपन लो में सिर्फ दो stock मैच हुए थे, SAIL and ICICI Lombard. So इन दोनों में से सेल में मेरे को लिक्विडिटी अच्छी लगती है, थोड़ी वॉलेटिलिटी अच्छी होगी, तो मैंने इसको सेलेक्ट कर दिया।
ऐसे आप लोग डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक्स को सिलेक्ट कर सकते हैं। So this is the most simplest strategy आप लोग यूज़ कर सकते हैं। एंड इसकी स्ट्रैटेजी की जो एक्यूरेसी है अप्रॉक्स सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट है। एंड अगर आप प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट थोड़ा आप इसको टाइम देंगे स्ट्रैटेजी को, eventually you will find it very profitable. और आपके डिसिप्लिन काफ़ी मैटर करता है, रिस्क मैनेजमेंट, कैपिटल मैनेजमेंट आप लोग जरूर देखिए। जो इसे हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था, दो परसेंट मैक्स आप लोगों को एक दिन में लूज कर सकते हैं, दो percent max of your capital, और उतना ही फोर परसेंट आप लोग मैक्स प्रॉफिट अपना लिमिट सेट कर सकते हैं। तो दोनों में से कुछ भी हो जाए, four percent your profit, two percent your loss, फिर आप पूरे दिन ट्रेड नहीं करेंगे, राइट। सो आपको ये चीज़ें भी ध्यान में रखनी है। And if you like this video, I am sure you will, so hit a like button, share this video as much as you can, subscribe to our channel for more such informative videos, and we'll see you in the next video. Till then, bye, tata, take care, thank you.